पृथ्वी की सतह पर विशाल आकार की गतिशील बर्फ राशि, यानी बर्फ की नदी को कहते हैं, जो अपने भार के कारण पर्वतीय ढालों का अनुसरण करते हुए नीचे की ओर बहती है। इसे हिमानी या हिमनद भी कहते हैं। ग्लेशियर सालों तक भारी मात्रा में बर्फ के एक जगह जमा होने से बनता है। ये दो तरह के होते हैं, अल्पाइन ग्लेशियर और हिम चादर, जिसे आइस शीट्स भी कहते हैं। पृथ्वी पर निन्यानवे प्रतिशत हिमानियाँ ध्रुवों पर ध्रुवीय चादर के रूप में मौजूद हैं। गैर ध्रुवीय क्षेत्रों की हिमनदों को अल्पाइन हिमनद या पहाड़ों के ग्लेशियर कहा जाता है। हमारा हिमालय भी एक अल्पाइन हिमनद है। हिमनद अर्थात ग्लेशियर पृथ्वी पर मीठे पानी का सबसे बड़ा भंडार है। ग्लेशियर से निकलने वाली नदियाँ पूरे साल पानी से भरी रहती हैं। गंगा नदी का प्रमुख स्रोत गंगोत्री हिमनद यानी गंगोत्री ग्लेशियर है और यमुना नदी का स्रोत यमुनोत्री हिमनद, यमुनोत्री ग्लेशियर है। अमूमन हिमनद जब टूटते हैं तो बहुत अधिक मात्रा में बर्फ पहाड़ों से फिसलकर घाटी व नदियों के पानी में तैरने लगती है, जिसे काल्विंग कहते हैं। यह ग्लेशियर पानी के साथ मिलते ही टाइड वाटर ग्लेशियर बन जाते हैं तथा नदी का बहाव और स्तर विकराल रूप से बढ़ा देते हैं। चमोली की धौली नदी में भी यही हुआ। ग्लेशियर के पिघलने के कई कारण होते हैं। भूकंप या कंपन से चोटियों पर जमी बर्फ खिसक जाती है, जिसे एवलांच कहते हैं। तेज आवाज विस्फोट भी एवलांच का कारण होते हैं। कई वैज्ञानिक पृथ्वी की हलचल जैसे गुरुत्वाकर्षण, प्लेटों के नज़दीक आने या दूर जाने को भी इसकी वजह मानते हैं। ग्लोबल वार्मिंग भी इसकी वजहों में से एक है।